अज हमारे पास एक Redmi Note 5 Pro Mobile Courier हुआ है और इसमें प्रोब्लेम है ये Hang-On Logo है चाहे आप जितना भी Full Flash कर दो, Heart Reset कर दो ये Logo पे ही रहता है, आगे नहीं वरता है तो इस वीडियो में हम इसका solution निकालेंगे इसमें क्या प्रोब्लेम हुआ है तो मुझे उमीद है वीडियो को लास तक जरूर देखेंगे आप और इस वीडियो से आपको बहुत knowledge मिलेगा अगर आपका Mobile Hang-On Logo पे आके रुकता है यानि के MI Logo पे आके रुका हुआ है तो उसको कैसे ठीक करना है उसका पूरा डीटेल्स इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तो किपिया आप इस वीडियो को इसकिप ना करे शुरू से लेकर लास तक जरूर देख लेना ठीक है तो यह देख सकते है एक दो मिनिट हो गए लगबक MI पे ही रुका हुआ है यानि कि ये फास्ट लोगों पे ही रुका हुआ है हम लोगों ने इसका बैक कबर ये सब खोल के रखा है नहीं तो वीडियो थोरा चा लंबा हो जाता और इसका मादर बोट को हम लोग निकाल लेंगे और यहाँ पे जिस भाई ने बेजा है उसने इसमें एक बार काम किया था लोगों हैंग का फिर भी ये कुछ दिन चला उसके बाद लोगों हैंग हुआ तो आखिर उसने मुझे ये मुबल कोरियर कर दिया तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं दिखाने के लिए कोशिश करता हूँ इसमें जो sophomore IC है यानि के जो EMC है ओ SK Hynix Company का है इसमें clear नहीं आ रहा है तो एक बार मैं clear कर के दिखाता हूँ आपको SK Hynix का IC है और हम लोग इस IC को निकालेंगे और चेक करेंगे कि यह repairable है या नहीं है अगर इस Wrb.S से repair हो जाता है तो कोई बात नहीं, नहीं तो हम लोग इस IC को चैंस करके Samsung का IC लगा देंगे इसमें, यानि के EMMC चैंस कर देंगे, ठीके तो बने रहे हैं वीडियो के साथ, और फुल टिटिरेल आपको मिलेगा फुल टिप्स मिलेगा कैसे Note 5 Pro Mobile का आसानी से हम लोग EMMC चैंस कर सकते हैं, without CPU, ठीके तो केमेरा को हम लोग खोल के साइट में रख देते हैं, और इस EMMC को निकाल लेते हैं सबसे पहले, तो हम लोग CPU के उपर थोरा सा protection देंगे, ताकि CPU को हीट ना लगे, तो ये paste है, थोरा सा पेस्ट भी दे देंगे EMMC के आसपास, और अभी हीट एफलाई करेंगे, SMD का हीट रहेगा 360, आप 360 से 360 के बीज में रख सकते हैं, मैं 360 रख रहा हूँ, ठीक है, और IC को निकाल लेता हूँ, और IC को एक बार शेक करना है, निकालने के बाद कि IC में क्या प्रोब्लेम हुआ है, ओके, और जो भी नेसेसरी फाइल रहेगा, Redmi Note 5 Pro Mobile का Software IC Repairing या Software IC Sense करने का, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्राइप्शन में मैं आपको दे दूँगा, बहुत ही आसानी से, आप डाउनलूट करके आप Redmi Note 5 Pro Mobile का EMMC चेक कर सकते हैं, तो EMMC हम लोग ने निकाल लिया, अभी थोड़ा सा इसको किलीन करेंगे, साप करेंगे, और EFI Box का यूज करेंगे इस समय ठीक है, तो EFI Box में लगा दिया अभी जाते हैं कॉम्पीटर पे, और EMMC टूल जो है, EFI Box का, उसको उपेन करते हैं, यहाँ पे identify करते हैं सबसे पहले, तो EISIC का जो detail से हम लोग को मिल जाएगे, यहाँ पे देख सकते हैं, यह 90% consume हो गया है, क्योंकि 90% consume होने से आपका mobile logo हैंग या dead हो जाता है, तो यहाँ पे already device partition हो गया, पहले से ही नहीं तो हम लोग 90% consume कर सकते थे, ठीके, यहाँ पे देख लिजिए partition already done, अभी दुबारा से partition नहीं कर सकते हैं, तो इसके लिए हम लोग दूसरा एक Samsung का EMC लगाएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं, यह EMC totally blank हैं, और इसमें partition configuration राइट करने के बाद हम लोग इसको engineer file से flush करेंगे, जो की engineer plus modified farmer है, मतलब यह farmer भी है, एक तरह से engineer file भी है, तो इसको flush कर देंगे, flush करने के बाद direct IC को mobile पे लगा के on करेंगे, और देखेंगे क्या होता है, कभी कबर ऐसा होता है कि engineer file को आपको पहले write करना नहीं होता है, ठीक है, only device configuration file या ESD, CSD file write करके, IC को mobile के motherboard में लगाना है, और उसके बाद EMT dungle से आपको engineer file से flush करना है, तब जाके mobile on होता है, कभी कबर on नहीं होता है, तो उसको EFI box से flush कीजिए, अगर EFI से नहीं होता है, तो IC को दुबारा से उठाइए, और उसको blank कीजिए, erase कीजिए, erase करने के बाद, partition configuration जो है, ESD, CSD file write कीजिए, और IC को motherboard में लगाके, EMT dungle से flush कीजिए, और उसके बाद आपका mobile 100% turn on हो जाएगा, तो अभी flush होने देते है, यहाँ पे time लगेगा थोरा सा, मैं वीडियो skip नहीं किया, लेकिन थोरा सा fast forward जरूर किया है, इसमें थोरा सा मैंने वीडियो को speed कर दिया, नहीं तो यह वीडियो कम से कम 30-40 मिनिट बन जाता, मैंने इसको short कर दिया, आप लोगों के time बसाने के लिए, ओके, तो यह flash complete होने तक, वोट करना है हम लोगों को, आपको पहले ही बताता हूँ, मैं अगर eMMC change करना है, तो first आप उसका eSD, chd file राइट किजिए, या partition manager को सही किजिए, उसके बाद blank IC को mother boat में लगा दीजिए, और engineer file को EMT dungle से flash किजिए, अगर mobile on हुआ तो हुआ नहीं हुआ तो IC दुबारा निकाल लिजिए, और उसको rebel करके EFI box से engineer file को flash किजिए, और उसके बाद लगा दीजिए, 100% आपका mobile engineer mode में on हो जाएगा, ठीक है, और engineer mode में on होने के बाद, आपको उसका USB debugging on करना है, और USB debugging on करने के बाद आपको IMEI repair करना है, original IMEI, कभी भी IMEI change करना नहीं है आपको, मतलब जो mobile के box के जो डबा है, उसको आप हमेशा write किजिए, नहीं तो आपको jail जाना परेगा, ठीक है, तो इस वीडियो में मैं इस mobile का IMEI का भी बारे में आपको बताऊंगा, कैसे इस mobile का original IMEI को हम लोग restore कर सकते हैं, ठीक है, तो वीडियो को अंतक जरूर दिख लीजिए, अगर आपके कोई भी mobile हो, जिसका EMMC या software IC आप change करना चाहते हैं, या 32GB से 16GB, 16GB से 168GB करना चाहते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं, यह काम खतम हो गया, अभी हम लोग IC को लगा दिया, लगाने के बाद अभी mobile को on करेंगे, और यहाँ पर थोड़ा सा वोईट करेंगे, क्योंकि फ्लाश होने के बाद यह देख सकते रेडमी आ गया, और यहाँ पर MIUI भी आ गया, तो चार्जा लगा देते हैं, क्योंकि मेरे ख्याल से इसमें चार्ज थोरा सा कम है, बहुत टाइम लोगो हैंग था, ओके, और आपको अगर आपका mobile आपगरेट करना है, मैं 16GB से 32GB, 32GB से 64GB, 64GB से 108GB और RAM 2GB से 4GB, 4GB से 6GB करना है, तो आप मेरे से contact कर सकते हैं, आपका कोई भी mobile हो, तो मेरे contact number वीडियो के description में मेरे website मिलेगा, website पे जाके आपको मेरा contact number मिलेगा, तो वहाँ से contact number लेके मुझे कोई भी question करना है, mobile repairing के regarding, तो मुझे basic कर सकते हैं, तो यहाँ पे MIUI लोगों पे आके यहाँ पे थोड़ा time लेगा, आपको पता ही है, क्योंकि flash करने के बाद कोई भी mobile on होने में 2-3-4 minute time लगता है, तो इस तरह से हम लोगों ने, इसका तो emmc file write कर दिया, अभी on हो रहा है, ठीक है, on होगे, अभी mobile को setup कर लेते हैं, setup करने के बाद देखते हैं, इसका IMI है या नहीं है, अगर IMI नहीं होगा, कोई बात नहीं, हम लोग इसका IMI, original IMI restore करेंगे, या repair करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे setup कर लेते हैं, वीडियो को मैंने थोड़ा सा fast forward कर दिया था, नहीं तो वीडियो लंबा हो जाता, कोई नहीं, तो IMI repair करने के लिए आप फिरी tool भी yes कर सकते हैं, unlock tool भी कर सकते हैं, EMT dungle भी कर सकते हैं, मेरे पास EMT dungle है, तो मैं EMT dungle से इसका IMI repair कर दूँगा, मेरे पास इसका original IMI है, ओके, तो यहाँ पे last, यहाँ पे थोड़ा सा time लगेगा, तो देख सकते हैं, mobile तो complete on हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं, model number है, Redmi Note 5 Pro, और IMI check करके दिखाते हैं, unable to get IMI, तो इसके लिए आपको एक code डालना होगा, star hash 717717, नहीं तो 13491, MIUI बार्जन पे साथ बर पेज करने के बाद, यहाँ पे USB debugging on करेंगे, on करने के बाद, computer पे जाके, EMT dungle से इसका diagnostic port enable करेंगे, ठीक है, तो EMT dungle आ गया, अभी Xiaomi special पे जाके enable dike port, दुबारा से try करने से यह 100% आ जाएगा, यह देख सकते हैं, यहाँ पे diagnostic port भी enable हो गया, अभी हम लोगों को जाना है, radian tool और नीचे है restore QCN, तो QCN आप मेरे वीडियो के description से download कर लिजे, और QCN फाइल को write कर दीजे, यहाँ पे tap करके आपको diagnostic port और IMEI 0 पे ही रहने देना है, ok कर देना है, कोई share share नहीं करना है, सबसे पहले तो आपको IMEI 00 होगा, कोई बात नहीं, उसके बाद आपको mobile को reboot कर देना है, reboot करने के बाद दुबारा से diagnostic port enable करना है, और original जो IMEI है उसको write कर देना है, तो यहाँ पे process finished हो गया, mobile मैंने reboot कर दिया already, और reboot होने के बाद थोड़ा से wait करते हैं यहाँ पे, reboot होके on हो गया, तो इसको card देते हैं कोई नहीं, आभी हम लोग इसको दुबारा से diagnostic port enable करेंगे, शामी special पे diagnostic port enable का option है, वहाँ पे जाने के बाद diagnostic port enable हो जाता है, तो red and tool में आएंगे दुबारा से repair IMEI, ओके कर देंगे, येस कर देंगे, और उसके बाद यहाँ पे ओके करके, diagnostic port enable करके ओके करेंगे, और यहाँ पे हम लोग का जो original IMEI है, मेरे पास इसका original IMEI है, तो IMEI को यहाँ पे first IMEI और यहाँ पे second IMEI कॉपी करके हम लोग इसमे पेस्ट कर देंगे और okay करेंगे, और एक देर मेनिट के अंदर original IMEI भी इसका restore हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरह से Redmi Note 5 Pro Mobile का without CPU हम लोगों ने eMMC change करके इसका original IMEI भी restore कर दिया, मुझे उमिद है, इस वीडियो से आपको कुछ न कुछ सीखने को मिला है, ठीक है, तो यहाँ पे देर हो रहा है, कोई बात नहीं, वेट कर लेते हैं तब तक, आपका कोई भी mobile repair करना है, या कुछ भी करना है, mobile regarding, कुछ भी बाते करना है, question करना है, तो बेशक कीजिए, और वीडियो में comment भी कीजिए, हम लोग हमेशा सब comment का reply भी ज़रूर करते हैं, ठीक है, तो ये emmc process, emmc chance का जो process का वीडियो है, हम लोग के पास तो बहुत चरह काम आते हैं, लेकिन सब काम का वीडियो बना नहीं सकते, time नहीं मिलता है, तो आप लोग के comment और आप लोग को बताना जुरूरी होता है, इसलिए कभी कबर दो एक वीडियो भी बनाते हैं, ठीक है, तो वीडियो बनाने के लिए extra time जाता है, महनच जाता है, तो इसके लिए आप से एक like और जुरूर से comment इसको कर देना है आपको, वीडियो को अगर अच्छा लगा और कुछ सिखने को मिला, तो यह आपर देख सकते हैं, operation finish, यानि के IMI repair भी हो गया, तो अभी computer का काम किलियर हो गया, mobile का IMI repair भी हो गया, तो हम लोग simply अभी mobile को चेक करेंगे, original IMI repair हुआ या नहीं हुआ, ठीक है, तो अगर इस वीडियो से कुछ सिखने को मिला, तो प्लीज मेरे सेनल को subscribe, follow और इस वीडियो को share and like ज़रू कर देना, यह आप से गुजारिश है, ठीक है, क्यूंकि आप लोग वीडियो तो देखते हो, like और comment नहीं करते हो, आपका एक like से बहुत motivation मिलता है हम लोग को, आगे का वीडियो बनाने के लिए, ठीक है, तो इस बार comment ज़रू करके जाना, तो अभी mobile पर आगया, mobile पर आने के बाद यहाँ पर सबसे पहले तो, इसका IMEI check कर लेते हैं, तो देख सकते हैं, यहाँ पर IMEI repair हो गया, तो इस बीडियो में मैंने कोशिश किया आपको दिखाने के लिए, कैसे हम लोग Redmi Note 5 Pro का software IC या MMC IC को sense कर सकते हैं, without CPU, तो और original IMEI कैसे repair करते हैं, हम लोगों ने बहुत महनत करके यह बीडियो बनाया, तो प्लीज चैनल को subscribe ज़रू कर देना, और आज के वीडियो में बस इतना ही, वीडियो देखने के लिए आपको शुक्रिया, आपका दिन शुब हो, जहिन बंदे मातरम,